आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप bank account close यानी अपना खाता आप कैसे बंद करवा सकते हैं। bank account close करवाने के लिए आपको बैंक क्लोजिंग का एक form फिल करना होता है। बैंक क्लोजिंग form के साथ आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाना होता है, अपना आईडी प्रूफ और address proof, और उसके साथ आपको बैंक में जमा करना होता है। कुछ बैंकों में फैसिलिटी होता है कि आप उसको पोस्ट ऑफिस के थ्रू भी भेज सकते हैं बाई पोस्ट, और जो आपका बैलेंस होता है तो आप उसको cash के थ्रू या फिर चेक के थ्रू विड्रॉल कर सकते हैं, या फिर कुछ बैंकों में ऐसा होता है कि आपको branch विजिट ही करना पड़ेगा। इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाने वाला हूं कि आप बैंक क्लोजिंग form कैसे डाउनलोड करेंगे और बैंक क्लोजिंग form कैसे आपको फिल करना होता है, कौन से आपको डॉक्यूमेंट सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप लगा सकते हैं और कैसे आपको बैंक में जमा करना होता है। तो बने रहिए इस वीडियो में तक। सो गाइस, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं।
Account closure form online download करने के लिए आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में कोई एक ब्राउज़र ओपन करना है और ब्राउज़र में आपको सर्च करना है account closure form. Account closure form लिखने के बाद आपको जिस भी बैंक का account close करना है, जैसे स्टेट बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, तो उसका आपको यहाँ पर नाम लिख देना है, जैसे account closure form S B I. तो यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से वेबसाइट आ जाएगा। सबसे ऊपर ही देखेंगे तो W W dot S B I dot co dot in, ये एस बी I की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर नीचे आपको अकाउंट क्लोजर रिक्वेस्ट form मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो पी डी एफ डाउनलोड हो जाएगी और आपको account closure form मिल जाएगा। यहाँ पर इस तरीके से एस बी I का account closure form आपको मिल जाएगा। अगर आप दूसरा बैंक सर्च करना चाहते हैं, यहीं पर एक्सिस बैंक या फिर H D F C bank, तो यहाँ H D F C bank पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको H D F C bank का account closure form मिल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, देख सकते हैं इस तरीके से पी डी एफ आपको डाउनलोड हो जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिल करना होता है और फिल करके आप इसे आप बाई पोस्ट सेंड कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो branch विजिट करके branch में भी इसे आप सबमिट कर सकते हैं अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के साथ। अगर आपने आधार कार्ड लगाया है बैंक में तो आधार कार्ड का आपको फोटो कॉपी सेल्फ अटेस्टेड करके जमा करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से आपका फॉर्म रहेगा। मैं यहाँ पर आपको और भी फॉर्म दिखा देता हूँ, जैसे H D F C bank का हो गया, और किसी बैंक का आपको डाउनलोड कर लेना है, जैसे आई सी आई सी आई बैंक का डाउनलोड करना है तो आई सी आई सी आई बैंक सर्च कर देंगे। उसके बाद फर्स्ट में ही आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर फॉर्म मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे एक्सिस बैंक का आपको देखना है तो यहाँ पर जैसे एक्सिस बैंक का, तो यहाँ पर आपको एक्सिस बैंक सर्च कर देना है, तो यहाँ पर एक्सिस बैंक का क्लोजर फॉर्म आपको मिल जाएगा। इस तरीके से फॉर्म रहेगा, देख सकते हैं saving current account closure form आपका लिखा रहेगा एक्सिस बैंक। यहाँ पर आपको अपने bank account की कुछ डिटेल फिल करनी पड़ेगी। सबसे यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको डेट मिलेगा, राइट साइड में देखेंगे तो account number, यहाँ पर आपको account number फिल करना है, आई वी लिखा रहेगा, यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, डिस्ट्रॉयड बाय मी एस, यहाँ पर आपको नंबर फॉर्म नंबर डाल देना है। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा A T M debit card, अगर आपने इशू करवाया है तो नंबर वन नंबर टू मिल जाएगा। अगर आपका दो debit card इशू हुआ है तो यहाँ पर उसका नंबर डालेंगे।
नीचे आएंगे, रीजन ऑफ क्लोजर अकाउंट मिल जाएगा कि आप ये अकाउंट क्यों क्लोज करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डेफिशिएंसी इन ब्रांच सर्विस, आपको ब्रांच की सर्विस सब अच्छी नहीं लगी है तो आप इस पर टिक मार्क कर देंगे। Monthly, quarterly, half yearly charges आपको ज़्यादा लगे, हायर लगे तो यहाँ पर टिक मार्क कर देंगे। शिफ्टेड टू अनदर प्लेस, आप कोई अनदर प्लेस में शिफ्ट हो चुके हैं एक्सिस बैंक की जहाँ पर ब्रांच नहीं है तो आप यहाँ पर टिक मार्क करेंगे। मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयर आप हायर साइड आप बैलेंस देख सकते हैं, ज़्यादा बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है, या फिर आप डिससेटिस्फाइड हैं तो यहाँ पर टिक मार्क कर देंगे। मूविंग टू अदर बैंक पर जाना चाहते हैं, फॉरेन या फिर प्राइवेट सेक्टर, तो इस पर टिक मार्क करेंगे। Moving to other bank, nationalise या फिर कोऑपरेटिव बैंक में जाना चाहते हैं, इस पर टिक मार्क करेंगे। Opening the account in some different scheme code के साथ आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो इस पर टिक मार्क करेंगे। जो भी यहाँ पर आपका रीजन रहेगा यहाँ पर आप टिक मार्क करेंगे। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, यहाँ पर मिल जाएगा mobile number, तो यहाँ पर आप अपना mobile number फिल करेंगे। यहाँ पर लैंडलाइन नंबर मिलेगा, लैंडलाइन नंबर फिल करेंगे। D D R P O मिल जाएगा, इस पर अगर आप रहता है डी डी आपका अगर कोई है तो इस पर टिक मार्क कर देंगे। यहाँ पर मिल जाएगा credit to Axis bank account, अगर एक्सिस बैंक में आपका कोई अकाउंट क्रेडिट अकाउंट है तो इस पर टिक मार्क करेंगे, एफ डी आर डी वगैरह। यहाँ पर आपको मिल जाएगा पर्टिकुलर ऑफ स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन, यहाँ पर आपका कोई ज्वाइंट अकाउंट है तो यहाँ पर आप उसका नाम वगैरह डालेंगे, डेथ हो चुकी है, कैंसिल करना है, ट्रांसफर account number वगैरह तो यहाँ पर आप डालेंगे। नीचे यहाँ पर मिल जाएगा name and signature all applicant, अगर आपका ज्वाइंट अकाउंट है तो तीन आपका तीन परसेंट का ज्वाइंट अकाउंट होता है तो यहाँ पर आप तीनों का नाम डालेंगे, दो का है तो दो का नाम डालेंगे और दोनों का सिग्नेचर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाएंगे बैंक यूज ओनली, यहाँ पर आपका कुछ भी आपको फिल नहीं करना है, जहाँ पर बैंक यूज ओनली लिखा रहेगा उसके नीचे आपको कुछ फिल नहीं करना है, ये पूरा बैंक की तरफ से फिल किया जाएगा। देख सकते हैं आपका ब्रांच का नाम रहेगा, हेड ब्रांच का, उसका एम्प्लॉय कोड वगैरह, ये सब चीज़ें रहती हैं। इसमें सील सिग्नेचर वगैरह रहेगा, बैंक का स्टॉम्प लगेगा और account number वगैरह उनके द्वारा फिल किया जाएगा। और उसके बाद इंस्टेंट ही आपका bank account close कर दिया जाता है। और अगर आपका bank account में कुछ भी बैलेंस मेंटेन रहता है तो आप उसको कैश के थ्रू विड्रॉल कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं तो चेक के थ्रू भी आप इसे ले सकते हैं। इस तरीके से आप एक्सिस बैंक का क्लोजर फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसी तरीके से मैं आपको एक और बैंक का दिखा देता हूं, जैसे आई सी आई सी आई बैंक का अगर आपको फिल करना है तो आई सी आई सी आई बैंक पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिक्वेस्ट टू क्लोजर फॉर्म, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और आपका पी डी एफ डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको फॉर्म मिल जाएगा, यहाँ पर डेट डालेंगे, यहाँ पर account holder का नाम डालेंगे, सेविंग account number डालेंगे, email address, contact number, mobile number, और यहाँ पर रीजन ऑफ क्लोजर आप क्यों क्लोज करवाना चाहते हैं, रिटर्निंग टू इंडिया, चार्जेस या ऑफ लिव्ड, आपको चार्जेस बहुत ज़्यादा लग रहे हैं, या फिर अकाउंट ओपन अदर बैंक में आप जाना चाहते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको मिल जाएगा टाइम अकाउंट क्लोजर का कि कैसे आपका अकाउंट क्लोजर होगा, कितना टाइम लगेगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर मिल जाएगा कि जो आपका पेमेंट है, आपका बैलेंस आपके अकाउंट पर, उसको आप कहाँ पर लेना चाहते हैं। अगर आपका कोई और आई सी आई सी आई बैंक का अकाउंट है तो उसका डिटेल आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अगर आपको उसको कैश के थ्रू लेना है तो आप कैश के थ्रू भी ले सकते हैं, अगर आपको चेक के थ्रू लेना है तो आप चेक के थ्रू भी ले सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर मिल जाएगा अप्लीकेंट, जितने भी अप्लीकेंट रहते हैं उनका आपको यहाँ पर सिग्नेचर करना पड़ेगा। अगर आपका फर्स्ट अप्लीकेंट है, सेकंड अप्लीकेंट है, थर्ड अप्लीकेंट है, जितने भी अप्लीकेंट रहेंगे उनका सिग्नेचर आप यहाँ पर फिल करेंगे और यहाँ पर इस फॉर्म को आपको बैंक में जमा कर देना है और आपका account close हो जाएगा। और जो भी आपका बैलेंस रहता है आप उसको कैश या फिर चेक के थ्रू विड्रॉल कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप किसी भी बैंक का Account Closure form download करके आप अपना account close करवा सकते हैं। या अगर आप ब्रांच विजिट करते हैं तो ये जो Account Closure form होता है ये आपको ब्रांच में भी मिल जाता है, तो आप ब्रांच से भी आप इस फॉर्म को फिल करके आप जमा कर सकते हैं। होप दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। में कोई डाउट की प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं Nilesh zero nine four. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।